Hello everyone, welcome to my YouTube channel Mamta Maths Tutorial. और आज नाइन्थ क्लास में लेक्चर थर्टी फिफ्थ है ये। हमने चैप्टर थर्टीन स्टार्ट कर रखा है और आज हम करने वाले हैं एक्सरसाइज थर्टीन पॉइंट फोर के सिक्स से लेकर नाइन सम तक। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या है। Find the radius of a sphere whose surface area is 154 centimetre square. उस गोले की त्रिज्या ज्ञात करनी है जिसका पृष्ठ क्षेत्रफल हमें क्या दे दिया, 154 सेंटीमीटर स्क्वायर। हमें क्या दे रखा है, सरफेस एरिया ऑफ स्फीयर, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना दे दिया आपको, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। अब गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. ठीक है, ये कितना आ जाएगा, 154 सेंटीमीटर स्क्वायर। फोर पाई की वैल्यू हम क्या रखे, बाईस बटे सात, R square equal to one fifty four centimetre square. हमें क्या निकालना है, फाइंड द रेडियस। हमें त्रिज्या निकालनी है, यानी कि हमें आर निकालनी है। हम आर को एक तरफ रखते हैं, बाकी सारे टर्म को दूसरी साइड ले जाते हैं। 154 सेंटीमीटर स्क्वायर, बाईस बटे सात था, दूसरी साइड जाएगा पलट जाएगा सेवन बाई ट्वेंटी टू, और फोर था मल्टीप्लाई में तो दूसरी साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा ये वन बाय फोर। जो टर्म्स काट रही है उन्हें काट दीजिए। ग्यारह से कट रहा है, ग्यारह दो पे और ग्यारह एक कम ग्यारह और ग्यारह चौके चवालीस। फिर दो से कट रहा है, दो एक कम दो और दो सते चौदह। ठीक है, और कट ही नहीं रहा, रिमेनिंग क्या बचा, ऊपर ऊपर की मल्टीप्लाई कर दो और नीचे नीचे की कर दो। सात की सात से करेंगे उनचास और फोर की वन से करेंगे फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। ये हमारे पास किसकी वैल्यू आई है, आर की पावर टू की। हमें आर की पावर टू नहीं चाहिए, हमें आर चाहिए। तो आर कैसे निकलेगा, देखो उनचास बटे चार, फोर्टी नाइन बाई फोर को क्या लिख सकते हैं, सेवन बाई टू का होल स्क्वायर, और साथ में सेंटीमीटर भी ले लें, सेवन बाई टू सेंटीमीटर का होल स्क्वायर। मतलब सेवन की सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी नाइन, टू की टू से मल्टीप्लाई करेंगे फोर, और सेंटीमीटर की सेंटीमीटर से करेंगे तो सेंटीमीटर की पावर टू। यहां से कंपेयर करें तो स्क्वायर से स्क्वायर कट गया और आर की वैल्यू क्या आ गई, सात बटे दो सेंटीमीटर। आप चाहें तो इसको पॉइंट में भी निकाल सकते हो, 3.5 सेंटीमीटर। ये हमारे पास क्या आ गई? आर हमारे पास क्या आ गई? त्रिज्या, रेडियस जो हमें निकालनी थी। देखिए क्वेश्चन में कैसे सिंपल सा क्वेश्चन था, हमें सरफेस एरिया दे रखा था स्फीयर का, स्फीयर का सरफेस एरिया का फॉर्मूला निकाला, क्या? Four pi R square one fifty four के बराबर। हमें क्या चाहिए था? आर. आर को हमने एक तरफ रखा, बारिश बाकी सारी टर्म दूसरी साइड, रिमेनिंग कैलकुलेशन पार्ट था और हमारा आंसर क्या आ गया? 3.5 सेंटीमीटर। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स। और अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ जी स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर सेवन में। The diameter of the moon is approximately one fourth of the diameter of the earth. चंद्रमा का जो व्यास है वो पृथ्वी के व्यास का क्या है? एक चौथाई है, चौथा हिस्सा है। Find the ratio of their surface area. उन दोनों के ही पृष्ठीय क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। हमने क्या निकालना है? पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है, किस किस का? चंद्रमा का भी और पृथ्वी का भी। और हमें कुछ नहीं दे रखा, सिर्फ एक बात बता रखी है कि जो चंद्रमा का व्यास है वो पृथ्वी के व्यास का क्या है? वन फोर्थ है, एक चौथाई है। सॉल्यूशन, लेट मान ले डायमीटर ऑफ अर्थ, पृथ्वी का व्यास, पृथ्वी का व्यास ये हमने मान लिया कितना? टू एक्स मीटर का डायमीटर है, तो हमारी रेडियस त्रिज्या क्या हो जाएगी? इसको हम आर वन नाम दे देते हैं, आधी टू एक्स बाय टू, इसकी आधी क्या हो जाएगी? एक्स। ठीक है, डायमीटर है टू एक्स मीटर मान लो, और इसको भी क्या मान लो? मीटर में, यूनिट साथ रखते हैं। ठीक है, हम क्या निकाल सकते हैं इसका? हमारे पास एरिया है, रेडियस है, हम क्या निकाल सकते हैं? Surface area, surface area of earth, पृथ्वी का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृथ्वी का पृष्ठीय क्षेत्रफल। फॉर्मूला क्या आता है? Four pi R square. Four pi को पाई ही रखिए क्योंकि बाद में हमने अनुपात रेशियो निकालना है तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा। आर की वैल्यू कितनी है? एक्स मीटर, दो बार है तो दो बार लिख दीजिए। क्या आ गया हमारे पास? फोर पाई एक्स की पावर टू और मीटर की पावर टू, ये मल्टीप्लाई का साइन है, मल्टीप्लाई और एक्स में आपने कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, ये आ गया हमारे पास अर्थ का, पृथ्वी का। सेम हम निकालेंगे किसका? मून का, चंद्रमा का। नाउ डायमीटर ऑफ मून, चंद्रमा का व्यास, चंद्रमा का व्यास।
क्वेश्चन में एक चीज क्या कह रखी है कि चंद्रमा का जो डायमीटर है ना, मून का व्यास है, वो क्या है, पृथ्वी वाले का वन फोर्थ है। तो पृथ्वी का क्या था, टू एक्स वन फोर्थ, एक बटे चार से गुना कर दो, कितना आ गया आपके पास, x by two metre, x by two metre. ये क्या आ गया आपके पास, डायमीटर। हमें क्या चाहिए है, रेडियस, त्रिज्या, इसे क्या नाम दे देते हैं, are to, ये आर वन। तो इसकी भी आधी हो जाएगी। ये तो था आपके पास क्या, व्यास, डायमीटर, इसका भी आधा कर दो, एक्स बाय फोर मीटर। ये आ गया आपके पास रेडियस चांद की, ठीक है। अब इसका भी हम क्या निकाल दें, surface area, surface area of moon, चंद्रमा का पृष्ठीय क्षेत्रफल। फॉर्मूला क्या है हमारे पास भाई, four pi r square, r यहाँ पे are to मान रखी है हमने, फोर पाई को पाई रखिए, आर, आर की वैल्यू क्या है, x by four metre, x बटे चार मीटर। चार से चार कट गया, क्या आ गया हमारे आंसर पर, आंसर पाई बटे में फोर, एक्स की पावर टू और मीटर की पावर टू। ये आ गया चांद का सरफेस एरिया। हमें क्या निकालना है, रेशियो, अनुपात निकालना है, किस किस का, surface area of moon, of moon ratio surface area of earth, surface area of earth. दोनों के ही पृष्ठीय क्षेत्रफल का हमें क्या निकालना है, अनुपात, रेशियो निकालना है। चांद का कितना आया है, पाई बाय फोर एक्स की पावर टू मीटर की पावर टू, और अर्थ का कितना आया हमारे पास, फोर पाई एक्स की पावर टू मीटर की पावर टू। कैंसिल आउट हो जाएंगे ये रेशियो में, ऐसे कैंसिल आउट हो जाते हैं, या इनको बटे में लेके जाएंगे, सेम चीज है। पाई से पाई कट गया है, हमारे पास क्या बचा है, one by four ratio four. तो हम इसकी मल्टीप्लाई कर दें, क्या आ गया, वन रेशियो फोर सिक्सटीन। क्या आ गया अनुपात, एक अनुपात सोलह। ठीक है, ये हमारा आंसर आया है। देखिए हमने किया कैसे, हमें क्वेश्चन में सिर्फ एक चीज दे रखी थी, क्या, कि मून का जो डायमीटर है वो अर्थ के डायमीटर का वन फोर्थ है, चंद्रमा का व्यास पृथ्वी के व्यास का लगभग एक चौथाई है। तो हमने अपनी तरफ से मान लिया क्या, पृथ्वी का व्यास टू एक्स। जब हमारे पास डायमीटर है तो हम रेडियस त्रिज्या निकाल सकते हैं, और हमने निकालने क्या था, उनके पृष्ठीय क्षेत्रफल सरफेस एरिया का रेशियो, यानी कि इसका सरफेस एरिया निकालना पड़ेगा। सरफेस एरिया का फॉर्मूला हमें पता है, आर की वैल्यू हमने रख के हमारे पास क्या आ गया, अर्थ का सरफेस एरिया, पृथ्वी का। सेम काम हमने किसके लिए करना है, चांद के लिए। तो फिर हमें उसकी आर चाहिए, और उसकी आर नहीं, हमें क्वेश्चन में उसके डायमीटर का, व्यास का पता था कि पृथ्वी वाले का वन फोर्थ है। हमने पृथ्वी वाला उठाया और उसकी एक बटे चार से गुणा कर दी, ये हमारे पास आ गया डायमीटर व्यास चांद का।
रेडियस के लिए इसका आधा कर दिया और जैसे ही हमारे पास आर आ गई, हम क्या निकाल सकते हैं? सरफेस एरिया। पृष्ठ क्षेत्रफल का फॉर्मूला हमें पता है, वैल्यू रखी और हमारे पास क्या आ गया? चाँद का पृष्ठीय क्षेत्रफल भी आ गया। हमें क्वेश्चन में क्या निकालना था? रेशियो, अनुपात निकालना था चाँद का और पृथ्वी के सरफेस एरिया का। हमने वैल्यू रखी, सिंप्लीफाई किया और रेशियो क्या आ गया? वन रेशियो सिक्सटीन, एक अनुपात सोलह। ये क्वेश्चन नंबर सेवन था। और अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ जी स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number eight. Question number eight में क्या कहा गया है? A hemispherical bowl is made of steel 0.25 centimetre thick. एक अर्धगोला कटोरा है और वो मोटी स्टील से बना हुआ है। कितने सेंटीमीटर मोटी स्टील से बना हुआ है? 0.25 सेंटीमीटर मोटी स्टील से बना हुआ है। अर्धगोलाकार कटोरा है एक, ये अर्धगोलाकार कटोरा है और ये कुछ मोटाई वाली स्टील से ऐसे बना हुआ है। ठीक है, आपने क्या निकालना है, क्या दे रखा है एक चीज और, the inner radius of the bowl is 5 centimetre. इस कटोरे की जो आंतरिक त्रिज्या है ये, ये कितनी है? 5 सेंटीमीटर। आपको क्या निकालना है? Find the outer curved surface area, बाहरी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है। जब बाहरी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना है तो आपको आउटर रेडियस चाहिए होगी, बाहरी त्रिज्या चाहिए होगी। वो कैसे निकालेंगे देखिए, सॉल्यूशन क्या दे रखा है आपके पास? इनर रेडियस, आंतरिक त्रिज्या कितनी दे रखी है? 5 सेंटीमीटर। हमें तो क्या निकालनी है? आउटर रेडियस निकालनी है। आउटर रेडियस हमें निकालनी है बाहरी त्रिज्या, और वो बाहरी त्रिज्या कितनी कैसे निकलेगी? जब हम इनर में क्या जोड़ देंगे? मोटाई जोड़ देंगे जिस मोटी स्टील से वो बना हुआ है। देखो यहाँ तक तो अंदर वाली त्रिज्या थी और ये मोटाई जो कि कितनी है? 0.25, ये मोटाई और जुड़ गई, अब ये बन गई बाहर तक वाले की त्रिज्या, यानी कि आउटर रेडियस आपके पास कितनी बनी? 5.25 सेंटीमीटर। अब आर आ गई है, आर आ गई तो हम क्या निकाल दें? हमारा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, outer curved surface area of hemispherical bowl, hemispherical bowl, अर्धगोलाकार, अर्ध गोलाकार कटोरे का बाहरी वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल।
वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है फॉर्मूला? हेमिस्फीयर है और उसका कर्व्ड सरफेस एरिया, अर्ध गोलाकार है और अर्ध गोलाकार का कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होता है? टू पाई आर स्क्वायर. इसको हम क्या मान लेते हैं? आर. टू पाई की वैल्यू हमने रखी बाईस बटे सात, आर, आर कितने हमारे पास? Five point two five centimetre square है, तो इसको कितनी बार लिख दे? दो बार लिख दे। क्या सात से कट रहा है ये? नहीं कट रहा, नहीं। पॉइंट हटाते हैं और नीचे क्या लग जाएगा? सौ। यहाँ पे भी पॉइंट हटाया, नीचे क्या लग जाएगा? हंड्रेड। अब काट दीजिए इसको, अगर करते हैं तो दो से काटा पचास पे, पांच पे काटे, फाइव वन जा फाइव, जीरो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, और ये गया टेन पे, सेवन पे कट रहा है, सेवन वन जा सेवन, और ये बनेगा थर्टी फाइव, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। नीचे जीरो है, नीचे जीरो रहने देते हैं, फिर पॉइंट में हमारे पास आसानी आ जाएगी। इनकी मल्टीप्लाई कर दीजिए, पहले बाईस की और पंद्रह की कर दीजिए, एक सौ दस, और फिर बाईस की ये कितनी बनी आपके पास? तीन सौ तीस, और फिर पाँच सौ पच्चीस की आप किससे कर देंगे? तीन सौ तीस से, तैतीस से कर दीजिए, जीरो एक बाद में लगा देना, ये आएगा, और वन फाइव सेवन फाइव जोड़ दे, क्या आया हमारे पास? One seven three two five zero. सबकी मल्टीप्लाई करेंगे तो नीचे कितनी जीरो है? One two three centimetre square. तीन जीरो है तो तीन के बाद पॉइंट लग जाएगा, क्या आएगा answer? One seven three point two five centimetre square. ठीक है, ये सिंपल सा क्वेश्चन था, देख लीजिए क्या था इस क्वेश्चन में। हमें क्या दे रखा था? एक हेमिस्फेरिकल बॉल, अर्ध गोलाकार कटोरा दे रखा था और उसकी आंतरिक त्रिज्या भी हमें दे दी पांच सेंटीमीटर, पर साथ में क्या कह दिया कि गोला ना कुछ मोटाई का बना हुआ था, ठीक है, और आपने क्या निकालना था? बाहर वाला कर्व सरफेस एरिया निकालना था। जब हमें बाहर वाला कर्व सरफेस निकालना होगा तो हमें उसकी आर चाहिए, और वो बाहरी आर कैसे मिली हमें? अंदर वाले की पांच थी और साथ में उस स्टील की हमने मोटाई जोड़ दी, तो वो क्या बन गई? बाहर वाले तक की हमारी क्या बन गई? आर त्रिज्या बन गई। और जैसे ही हमें आर मिल गई, हमें कर्व सरफेस एरिया का फॉर्मूला पता है और वहां हमने वैल्यू रख के उसे सिंप्लीफाई कर दिया। ये क्वेश्चन नंबर एट था। और अब देखिए आज के लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन। हाँ जी स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर नाइन में। एक a right circular cylinder just encloses a sphere of radius r। एक लंबवृत्तीय बेलन है, ठीक है, और उसने क्या कर रखा है? एक आर त्रिज्या वाले गोले को पूरी तरह से घेर रखा है, ठीक है, यानी कि ये इसमें बिल्कुल फिक्स तरह से आया हुआ है।
आपने क्या निकालना है? तीन पार्ट्स निकालने हैं इसमें। फर्स्ट तो क्या, स्फीयर का सरफेस एरिया, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। Second curved surface area of cylinder, बेलन का अपने वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। और थर्ड क्या निकालना है? Ratio of areas obtained in one and two. First और सेकंड पार्ट में जो आपने एरिया निकाले, जो आपने क्षेत्रफल निकाले, उनका क्या निकालना है? अनुपात। सॉल्यूशन देखिए, हमारे पास क्या है? रेडियस, पहले फर्स्ट पार्ट करते हैं। हमारे पास रेडियस त्रिज्या क्या है स्फीयर की, ऑफ स्फीयर, गोले की क्या दे रखी है हमारे पास? आर दे रखी है, ठीक है। और हमने क्या निकालना है? सरफेस एरिया, सरफेस एरिया पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो स्फीयर के केस में सरफेस एरिया क्या होता है? बक, वक्र या कह दो या गोले कह दो, गोले में तो वही रहना है फॉर्मूला, क्या जाएगा? फोर पाई आर स्क्वायर. यहाँ पे आर की वैल्यू आ रही है तो हम वैल्यू क्या रखें, तो यही आ गया आपके पास क्या, उस गोले का सरफेस एरिया, पृष्ठीय क्षेत्रफल। ये आपका फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट पे आइए। सेकंड पार्ट में हमारे पास क्या है? सिलेंडर, बेलन है, और हमें निकालना है कर्व्ड सरफेस एरिया, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, यानी हमें उसकी एच हाइट भी चाहिएगी। रेडियस ऑफ सिलेंडर, बेलन की त्रिज्या, बेलन की त्रिज्या कितनी है हमारे पास? सेम ही है। अगर आपके पास इस गोले की त्रिज्या आर है तो बेलन की त्रिज्या भी आपके पास क्या है? आर है। हाइट, ऊंचाई, ऊंचाई कितनी आएगी देखिए जरा फिगर से। ये गोला है, ये भी आर, ये भी आर, ये भी आर, और ये भी कितनी हो जाएगी आर, और ये भी कितनी हो जाएगी आर। तो टोटल हाइट कितनी आ गई इसके पास? टू आर, ठीक है। यानी कि एक तरह से गोले का जो व्यास था वो बेलन की हाइट बन गई है। क्या आ गई हाइट? टू आर. अब हम निकाल दें curved surface area of cylinder, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, और वो क्या होता है आपके पास? बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल two pi R H, two pi R H. Two pi की वैल्यू कितनी है हमारे पास? बाईस बटे सात, या फिर क्या करते हैं हम पाई को पाई ही रखते हैं, ठीक है, क्योंकि हमने इससे पहले वाले में भी पाई को पाई की वैल्यू नहीं रखी, यही रखना था। क्यों? क्योंकि हमने फिर क्या निकालना है, इनका रेशियो निकालना है। रेशियो के लिए नहीं निकल रखते वैल्यू, वैसे ही कट हो जानी है। आर, आर कितनी है आपके पास? आर ही है। एच, एच कितनी है आपके पास? टू आर ही है। तो ये क्या जाएगा? टू टू ज़ा फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। ये क्या आ गया आपके पास? सिलेंडर का कर्व सरफेस एरिया, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट में हमें क्या निकालना है? Ratio, अनुपात निकालना है। अनुपात निकालना है किस किस का? फर्स्ट पार्ट का और सेकंड पार्ट का। फर्स्ट पार्ट में क्या है? Surface area of sphere ratio. आप रेशियो का साइन भी लग सकते हैं, ऐसे करना चाहें तो ऐसे कर सकते हैं। इससे पिछले वाले क्वेश्चन में मैंने आपको यहाँ पे अनुपात का साइन निकाल के सॉल्व करके दिखाया था, या हम बटे में कर लेते हैं। Curved surface area of cylinder, दोनों ही अनुपात का रेशियो। फोर स्फीयर का सरफेस एरिया, गोले का पृष्ठ क्षेत्रफल कितना था आपके पास? फोर पाई आर स्क्वायर. और सिलेंडर का सरफेस, कर्व्ड सरफेस एरिया, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल कितना है? Four pi r square. Four से फोर, पाई से पाई, आर स्क्वायर से आर, यानी कि सारा वन पे ही कट गया, तो वन बाय वन यानी कि वन रेशियो वन, एक अनुपात एक क्या है इनका रेशियो है, अनुपात है। ठीक है, देखिए क्वेश्चन में क्या किया, क्वेश्चन में क्या कहा गया था कि एक बेलन है और उसमें एक गोला आया हुआ है जिसकी त्रिज्या आर है, पूरी तरह से उसको घेर रखा है। हमारे पास स्फीयर की त्रिज्या आर दे रखी थी, फॉर्मूला पता था four pi r square. R यहाँ पे आ रही है, पाई की वैल्यू नहीं रख रहे क्योंकि हमने क्वेश्चन को ध्यान में लेके चलते हैं, हमें रेशियो निकालना है, अनुपात निकालना है। आप पाई की वैल्यू बाईस बटे सात रख दोगे तो भी गलत नहीं होगा, आप रख सकते हैं। ठीक है, कैलकुलेशन मुश्किल ना हो सिर्फ इसलिए नहीं रखा गया। सेकंड क्या है, रेडियस ऑफ सिलेंडर हमें दे रखा है, कितना वही रहेगा, जो गोले की त्रिज्या है वही हमारी क्या रहनी है, सिलेंडर की भी त्रिज्या रहनी है। हाइट, हाइट कैसे निकालेंगे, अब ध्यान से देखिए, जो गोले का व्यास होगा वही क्या होना है, बेलन की हाइट होनी है। तो त्रिज्या तो आर थी, तो व्यास क्या हो गया आपके पास, टू आर. अब फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच, सबकी वैल्यू रखी तो हमारे पास क्या आ गया, एरिया। हमें निकालना था रेशियो, तो बटे में रख के हमने उसका रेशियो निकाल दिया। आप बटे में रख सकते हैं, यहाँ पे अनुपात का सिंबल लगा के फिर कर सकते हैं, जैसे इससे पिछले वाले क्वेश्चन में किया था, या पिछले वाले क्वेश्चन में आप बटे में करना चाहो आप ऐसे भी कर सकते हो। होप कि आपको आज के लेक्चर के सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए होंगे। डिस्क्रिप्शन में इनके सॉल्यूशन लेना ना भूलें। आगे सिलेबस करने के लिए चैनल से जुड़े रहिए, इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.